नमस्कार मित्रों, सुप्रभात। मैं डॉ सचिन चित्तावर। दुर्गा अष्टमी के इस पावन दिवस पर आपको हार्दिक शुभकामनाएँ। माँ दुर्गा आपके जीवन में दुख रूपी जो दानव आए हुए हैं या अस्वास्थ्य या कह सकें बीमारी के रूप में या रोगों के रूप में जो दानव आए हैं, उनका समूल नाश करें, ऐसी मेरी हार्दिक कामना है। मित्रों, हर बार मैं कुछ ना कुछ नया विषय लेकर आता हूँ। आप लोग मेरा उत्साह बढ़ाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और कहीं ना कहीं आप और हमारा ये संसर्ग लगातार पिछले दो तीन वर्षों से बना आ रहा है और कहीं ना कहीं कोई बात अच्छी निकल कर आती है और हमारे जीवन में कुछ आंशिक रूप से ही सही कुछ कहीं ना कहीं हमारी सोच और व्यवहार में परिवर्तन लाती है। मित्रों, क्या हुआ कि कुछ दिनों पहले एक मेरे पास मरीज आए। रोज मैं काफी मरीज देखता हूँ, जैसा आप जानते ही हैं। कहीं ना कहीं उनको ये समस्या थी कि हमें इंसुलिन रेजिस्टेंस का इलाज करना है, पर मैंने उनको बात मोड़ने की कोशिश करी कि भाई आपका मरीज मोटा है, सामान्य से अधिक वजन है, तो वो कहीं ना कहीं आहत होते रहे। उनको कहा कि नहीं, हम तो केवल इंसुलिन रेजिस्टेंस के लिए ही इलाज करना चाहते हैं। तो बड़ी ही विकट परिस्थिति बन गई, क्योंकि हमारे लिए इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या है और मरीज के लिए इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या है, इसका मतलब है कि इसके बीच में कहीं ना कहीं एका नहीं था। तो मुझे लगा क्यों ना इसी विषय पर चर्चा की जाए और इस बारे में अगर कोई भ्रांतियाँ हैं तो उसे दूर किया जाए। सबसे पहली बात आती है कि इंसुलिन नाम का हार्मोन है क्या। मित्रों, इंसुलिन जो है एक ऐसा हार्मोन है जिसका काम है आपके शरीर में जो शुगर आप खाना भोजन लेते हैं ना, आप भोजन ग्रहण करते हैं और चयापचय के द्वारा अतड़ियों से वो शक्कर के रूप में कन्वर्ट होता है, ग्लूकोज के रूप में आपके खून में आता है। जब खून में ग्लूकोज आ जाता है तो ये जो इंसुलिन नाम का हार्मोन है ये आपका उत्सर्जित होता है पैंक्रियास की ग्रंथि से। क्यों क्यों जरूरी है ये? पैंक्रियास की ग्रंथि से जब यह हार्मोन उत्सर्जित होता है तो जो शक्कर खून में बढ़ गई है, स्वाभाविक है, एक मेटाबॉलिक फ्यूल है, ताकत का जरिया तो शक्कर ही है, कुछ भी आप खाएँ वो ग्लूकोज के रूप में ही शरीर में आता है। तो अब ये जो ग्लूकोज की खपत है दो ही जगह होती है, एक है आपकी मांसपेशियों में और दूसरा है आपका वसा फैट, जिसको हम एडिपोज टिश्यू कहते हैं। ये दोनों जगह का जो दरवाजा है, जो दरवाजा है वो खुलता तभी है जब इंसुलिन नाम की चाबी उस ताले पे लगती है और उसे खोल देती है। तो जैसे ही हम खाना खाते हैं शक्कर बढ़ती है, न जिनको इंसुलिन रेजिस्टेंस नहीं है एक सही मात्रा में इंसुलिन बढ़ता है और वो इसे दरवाजे खोल देता है और इन दरवाजों के द्वारा मांसपेशियों में, वसा फैट एडिपोज टिश्यू में ये मेटाबॉलिक फ्यूल जो खाना है हमारे शरीर का ग्लूकोज, ये चला जाता है और इसका चयापचय यानी मेटाबॉलिज्म हो जाता है।
क्या होता है कि कुछ परिस्थितियां, विशेष परिस्थितियां ऐसी होती हैं कि धीरे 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 ये जो दरवाजा है ये जाम होने लगता है। और आपने भी देखा होगा कि आपके घर में जब दरवाजे के कब्जे जाम हो जाते हैं तो बहुत ताकत लगा के खुलता है, किर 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 आवाज आती है। तो ये जो अवस्था है, जब ये दरवाजा खोलने के लिए बहुत ज्यादा इंसुलिन की आवश्यकता पड़ती है, सामान्य मात्रा का इंसुलिन इस दरवाजा को खोल ही नहीं पाता, बहुत ताकत लगा के ये दरवाजा खुलता है क्योंकि कब्जे जाम हो गए हैं। इसको अगर देखा जाए तो ये है अवस्था इंसुलिन रेजिस्टेंस की, जब बहुत ज्यादा मात्रा में इंसुलिन आने पे ही वो दरवाजा खुलता है और तभी ये ग्लूकोज आपके मांसपेशियों में और वसा में जाता है और मेटाबॉलिज्म में चयापचय उसका होता है। ये स्थिति जो कहती है ये होती है इंसुलिन रेजिस्टेंस की। तो जब इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है, प्राकृतिक तौर पे क्या होता है कि आप खाना खाते हो, इंसुलिन बनता है और शक्कर की खपत हो जाती है। बस इस इंसुलिन रेजिस्टेंस की अवस्था में पैंक्रियास की ग्रंथि पर दबाव पड़ने लगता है, उसे मैसेज जाता है कि और ज़्यादा इंसुलिन चाहिए, और ज़्यादा इंसुलिन चाहिए, तो धीरे धीरे इंसुलिन का स्तर बढ़ने लगता है। अब जब ये इंसुलिन का स्तर बढ़ने लगता है तो ये इंसुलिन जो है शरीर में एक और हार्मोन होता है, ग्रोथ हार्मोन, उसी की तरह ये काम करने लगता है। जब ये सामान्य से अधिक हो जाता है, सामान्य से अधिक हो जाता है तो क्या होता है कि लिवर में वसा का डिपोजिशन बढ़ने लगता है, फैट बढ़ने लगता है। तो लोग कहते हैं अरे आपका तो लिवर बड़ा हो गया। आपने देखा होगा आए दिन जब भी हम सोनोग्राफी कराते हैं तो doctor आपके बहुत सारे रिश्तेदार जिनको शुगर है, जिनको मोटापा है, उनको लिख कर देते हैं कि आपका लीवर बड़ा होने लगा है, फैटी लीवर हो गया है आपको। ये इंसुलिन रेजिस्टेंस की एक अवस्था है जिसके कारण लिवर फैट बढ़ने लगता है क्योंकि उसकी खपत नहीं हो पाती। वो होता है ना, मैं हमेशा कहता हूँ ना, पुराने जमाने में वो जो टॉर्च आता था सिल्वर कलर का, बड़ा आजकल भी आता है। तो पिताजी हमेशा कहते थे कि इसकी जो बैटरी है इसको उल्टी करके रखना अगर उपयोग नहीं कर रहे हो तो। अगर सीधी बैटरी ही लग जाती थी और तो वो टॉर्च जल जाता था। वैसे ही वसा बहुत ज़्यादा जमा होने लगता है लिवर में और बहुत सारा फैट होने लगता है तो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होता है और लीवर बड़ा होने लगता है, धीरे धीरे इसमें फाइब्रोसिस होती है। एक समय आता है doctor बोलते हैं कि आपको तो फैटी लीवर के बाद सर्रोसिस हो गया। तो ये भी एक इंसुलिन रेजिस्टेंस इसका कारक हो सकता है। तो जो ये इंसुलिन रेजिस्टेंस है ये इंसुलिन की अधिकता का विषय है। जहां पे इंसुलिन को जहां असर दिखाना चाहिए, जहां उसका लॉक एंड की मैकेनिज्म है, वहां पे रेजिस्टेंस हो गया है। इंसुलिन अगर दो यूनिट में जो असर दिखाता था, अब वो 200 यूनिट में असर दिखा रहा है। एक समय आएगा जब इंसुलिन बनाने की क्षमता कम होने लग जाएगी और इंसुलिन का स्तर शुगर में गिरने लग जाएगा, खून में गिरने लग जाएगा, तो शुगर और बढ़ जाएगी, तब आपको Diabetes की अवस्था होगी। शुरुआती दौर में क्या होगा? शुरुआती दौर में एक तो मैंने आपको बताया लिवर बड़ा होने लग जाएगा, गर्दनें काली होने लग जाएंगी, थोड़ा मस्से आने लग जाएंगे, आपकी कांखों में कालापन आ जाएगा, शरीर के ये जोड़ों में कालापन आने लग जाएगा, यहाँ पे कालापन महसूस होने लग जाएगा। इसको कहते हैं एकेंथोसिस। एकेंथोसिस की अवस्था आप घर के आसपास देखिए, कहीं ना कहीं जो भी हेल्दी होगा, जो सामान्य से अधिक वजन वाला होगा, उसकी गर्दनें काली हो रही होंगी, उनमें ये स्केल्स आ रहे होंगे। कई बार लोग कहते हैं अरे ये तो कालापन है, मैल है, ये जा ही नहीं रहा। पर वो मैल नहीं है मित्रों, वो इंसुलिन रेजिस्टेंस का बाहर का दर्पण है जो दिखा रहा है कि भाई मुझे इंसुलिन रेजिस्टेंस हो गया, अब आप संभलिए। शुरुआती दौर में इंसुलिन रेजिस्टेंस होगा तो आपकी शुगर जो है खाली पेट अगर मान लीजिए 80 आ रही है, तो आप जैसा होता है ना, खाली पेट अगर मान लीजिए 80-90 आ रही है, सामान्य आदमी का हम शुगर भोजन के 2 घंटे के बाद करते हैं तो मित्रों वो आता है 120, 125, 130। पर ये इंसुलिन रेजिस्टेंस की अवस्था में ये जो शुगर है ये 90 के करीब आने लगती है। और भोजन के 2-3 घंटे के बाद आपको आश्चर्य होगा कि भाई अभी तो मैंने भरपेट भोजन लिया, मान लीजिए 12 बजे भोजन लिया, 2 बजे अचानक मुझे ठंडा पसीना, घबराहट, थरथराहट, कपकपी, बहुत तेज भूख लगने लगती है। ये क्या अवस्था है? ये Chakkar कम होने की अवस्था है जिसको कहते हैं रिएक्टिव हाइपोग्लाइसीमिया। हम जांच करते हैं तो शुगर 50-60 आता है और जब इंसुलिन की जांच करते हैं तो वो भी 30-40 के करीब बढ़ा हुआ आता है। तो ये कैसी अवस्था है? प्राकृतिक तौर पे जब शुगर कम होता है तो शरीर का इंसुलिन भी बिल्कुल नाम मात्र हो जाता है, बिल्कुल कम हो जाता है। पर इंसुलिन रेजिस्टेंस की अवस्था में इंसुलिन कम नहीं होता और ये आपकी शुगर को कम करने का कारक बनता है। तो ये भी लक्षण है जब समझ जाएं कि इंसुलिन रेजिस्टेंस हो रहा है। फिर आप बहुत सारी अन्य बातें भी आती हैं, आप कोलेस्ट्रॉल की जांच कराएंगे क्योंकि शौक है, हमको लगता है कि भाई हृदय मतलब कोलेस्ट्रॉल, तो लोग चाहते हैं कि अरे भाई 40 के हो गए, कोलेस्ट्रॉल की जांच कराएं। कोलेस्ट्रॉल की जांच कराते हैं, सब कुछ ठीक आता है, कोलेस्ट्रॉल थोड़ा सा बढ़ा हुआ रहता है, पर ट्राइग्लिसराइड नाम का कोलेस्ट्रॉल काफी बढ़ा हुआ रहता है, 300, 400, कुछ केसेस में 500, 600। मरीज घबरा जाते हैं, doctor साहब ये क्या हो गया? मित्रों ये भी लक्षण है शुरुआती दौर के इंसुलिन रेजिस्टेंस का। इसका मतलब है कि इंसुलिन की मात्रा ज्यादा हो गई है, क्योंकि उसको जहां असर दिखाना चाहिए वहां वो असर नहीं दिखा पा रहा है। दरवाजे के कब्जे जंग लग चुके हैं, बहुत मुश्किल से खुल रहे हैं। इंसुलिन बहुत मेहनत से आपकी शुगर की खपत करवा रहा है और ये खतरे की घंटी है कि आपको शुगर हो सकता है। तो ये जो मौके हैं जब आपको भोजन के बाद भूख लगने लग जाए, कांखों में कालापन, गर्दन में कालापन आ जाए, लोग बताएं कि आपका फैटी लीवर है सोनोग्राफी में, या आपका ट्राइग्लिसराइड बढ़ने लग जाए और आपका वजन सामान्य से अधिक हो। मैं हमेशा कहता हूं, कैसे पता करेंगे कि वजन ज्यादा है?
अगर मान लीजिए आपकी ऊंचाई है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, तो उसमें से माइनस हंड्रेड कर दीजिए, तो जो आपका आदर्श तौर पे वजन होना चाहिए, जो सही तौर पे वजन होना चाहिए, वो साठ पैंसठ किलो होना चाहिए। और अब आपका वजन अगर सत्तर अस्सी किलो है तो मित्रों आपका वजन सामान्य से अधिक है। तो आपको जागना होगा, आपको समझना होगा कि ये मामला इंसुलिन रेजिस्टेंस की तरफ जाएगा। हम ऐसे क्या-क्या लक्षण हैं जो इंसुलिन रेजिस्टेंस, कौन-कौन सी विशेष बीमारियां हैं जहां इंसुलिन रेजिस्टेंस का बड़ा महत्व है। देखिए, एक तो फैटी लीवर मैंने आपको बता ही दिया, आजकल हर किसी को फैटी लीवर हो रहा है। दूसरा, लड़की थोड़ी भी मोटी हो जाती है, उसके चेहरे पे काले बाल आने लगते हैं, माहवारी बिगड़ने लगती है, तो doctor कहते हैं आपको pcod हो गया। pcod में भी आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस की मात्रा मिलेगी, बढ़ा हुआ इंसुलिन रेजिस्टेंस मिलेगा, क्योंकि इस बीमारी की सूत्रपात जो है बीमारी का, वो तो यही है ना, आपने खान पान ठीक से नहीं किया, भोजन की अधिकता रखी, हालचाल नहीं किया, व्यायाम नहीं किया, शरीर मोटा हो रहा है और धीरे धीरे इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ रहा है। और ये इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ रहा है तो ये आपके अंडों पे भी असर डाल रहा है और वहां से मेल हार्मोन टेस्टोस्टेरोन बढ़ने लगा है। और ये मेल हार्मोन टेस्टोस्टेरोन बढ़ता है तो लड़कियों के, बिटियाओं के, अभी तो माताओं का ही दिन है, तो आज इस माताओं के दिन पे pcod के बारे में भी अगर थोड़ी बात कर ली जाए तो सही होगा। उनके चेहरे पे काले बाल आने लगते हैं, बड़ा अशोभनीय लगता है, लोगों के मन को आहत करता है और कहीं ना कहीं आपके मन को भी बहुत दुख पहुंचाता है। इसलिए ये जरूरी है कि हम इंसुलिन रेजिस्टेंस के बारे में बात करें। तीसरी बात ये आती है मेटाबॉलिक सिंड्रोम की, जो कि कहते हैं ना कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, कमर हमारी चौड़ी है, उसके साथ साथ शुगर बढ़ा हुआ है। तो ये जो दौर है, ये सब चीजें मेटाबॉलिक सिंड्रोम में भी आ जाती हैं। तो ये जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम की अवस्था है मित्रों, ये भी बड़ी विकट है। और फिर बाद में अवस्था आती है जब इंसुलिन रेजिस्टेंस बहुत बढ़ गया, फिर एक दौर आता है इंसुलिन की खपत, जो इंसुलिन का प्रोडक्शन है वो कम होने लगता है। जितनी मात्रा में, देखिए घोड़ा दौड़ेगा तो एक सीमित दायरे में दौड़ेगा, अपनी मैक्सिमम स्पीड में आने के बाद घोड़ा थकने लग जाएगा। मैं पैंक्रियास की ग्रंथि के बारे में बात कर रहा हूं। कितना भी चाबुक मारो फिर घोड़ा तेज नहीं दौड़ेगा। तो फिर एक अवस्था आएगी कि घोड़ा केवल हिनहिनाएगा एक जगह खड़ा होकर, जितना भी चाबुक आपने मारा। तो ये अवस्था है जब इंसुलिन की मात्रा कम होने लग जाएगी, पैंक्रियास ज्यादा इंसुलिन नहीं बना पाएगा और अवस्था आएगी शुगर बढ़ने लग जाएगा, टाइप टू Diabetes. देखिए इंसुलिन रेजिस्टेंस से क्या क्या हुआ, फैटी लीवर हो गया, pcod हो गया, मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो गया। फिर तीसरा चौथी स्थिति आ गई मधुमेह की, जो कि एक ऐसी स्थिति है जब इंसुलिन रेजिस्टेंस बहुत समय तक था तो जो इंसुलिन से होने वाली तकलीफें हैं, इंसुलिन क्या करता है, बहुत अधिक मात्रा में हो तो धमनियों के अंदर की बनावट भी बदलता है, धमनियां यानी आर्टरीज। तो अगर कैरोटिड इंटिमा मीडिया थिकनेस, ये सी I am T जो है एक मार्का है जिसमें हम देखते हैं कि हृदय रोग होने की, लकवा होने की, गुर्दे रोग होने की संभावना कितनी है। तो जिसका कैरोटिड इंडिया थिकनेस बढ़ जाता है, जिसमें ये आप धमनियों की थिकनेस बढ़ जाती है, मोटाई बढ़ जाती है इंसुलिन के कारण, वहाँ पे एथेरोस्क्लेरोसिस और दूसरी बीमारियां भी बढ़ती हैं। तो ये जो कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ना, जो ट्राइग्लिसराइड है, ये जो बढ़ता है, ये जो ट्राइग्लिसराइड क्यों बढ़ता है? क्योंकि इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है, तो जो एडिपोज टिश्यू हैं वो ज़्यादा मात्रा में ये फैटी एसिड्स बाहर निकालते हैं, खून में निकाल देते हैं। क्यों? क्योंकि इंसुलिन रेजिस्टेंस है, तो जो मेटाबॉलिक फ्यूल है ग्लूकोज, जहाँ पे वसा में जाना चाहिए, जहाँ पे मांसपेशियों में जाना चाहिए, जहाँ पे ऊर्जा की बहुत ज़रूरत है, वहाँ नहीं पहुँच पाता, वहाँ कम मात्रा में पहुँचता है। तो वसा, फैट, मसल्स फैट रिलीज करने लगते हैं, क्योंकि वो दूसरा माध्यम है ऊर्जा का। तो जो दूसरा माध्यम है तो वो फैटी एसिड बढ़ते हैं तो वो लिवर में जाता है, लिवर इनको प्रोटीन की एक परत लगा देता है और ये लाइपोप्रोटीन्स कहते हैं इसको, और वो परत डाल के फिर खून पे छोड़ देता है। तो खून पे छोड़ने से क्या होता है कि ये तो खराब प्रकार का कोलेस्ट्रॉल है एलडीएल, वो बढ़ने लगता है और धमनियों में जाके जमावट करने लगता है। देखिए प्रक्रिया चालू हुई इंसुलिन रेजिस्टेंस से, पर बात कहाँ जा रही है? बात जा रही है धमनियों की रुकावट की। धमनियों में रुकावट होता है, हृदय की धमनी में रुकावट हुआ तो हृदय रोग हो गया, दिमाग की धमनी में रुकावट हुआ तो लकवा रोग हो गया, गुर्दे की धमनियों में रुकावट हुआ तो गुर्दा रोग हो गया, पैरों में रुकावट हो गया तो पेरिफेरल आर्टरी डिजीज हो गई। तो देखिए ये जो एक ही शुरुआत हुई, जो कि शुरुआत कहीं ना कहीं आपकी लापरवाही से हुई और वो लापरवाही आपको भारी पड़ रही है। कुछ लोग कहते हैं कि ये तो कुछ चीजें परिवार में चलती है, तो क्या इंसुलिन रेजिस्टेंस आनुवंशिक बीमारी भी हो सकती है? कुछ रेयर कंडीशंस में, कुछ परिवारों में ऐसा होता है कि उनमें मोटापे की प्रवृत्ति ज्यादा होती है, पर सबसे ज्यादा जरूरी है आपका खान पान, व्यवहार, आचरण, जो संस्कार हैं वो माँ बाप से बच्चे में जाते हैं, बच्चे से उनके बच्चों में जाते हैं। जो आनुवांशिक कारण है वो है, कम है आनुवांशिक कारण। कुछ परिवारों में ऐसा होता है तो वहां पर ज्यादा सतर्कता की आवश्यकता है। पर हम बात कर रहे हैं सामान्य लोगों की, जो सामान्य लोगों में आनुवंशिक कारण बहुत कम है, उसमें पारंपरिक कारण ज्यादा हैं, व्यवहार और सांस्कारिक कारण ज्यादा हैं, तो इसमें यहाँ पे परिवर्तन करें। तो अब बात प्रश्न उठता है कि सारी बातें हो गई, हम इंसुलिन रेजिस्टेंस कम कैसे करें? क्योंकि जैसा मेरे पास मरीज आया, उन्होंने कहा कि हमने तो होमा आईआर की जांच भी हमारे doctor ने कर ली, क्विकी की भी जांच कर ली, इंसुलिन रेजिस्टेंस है। तो सबसे पहला प्रश्न मैं उन doctor से पूछता हूं कि ऐसा क्या कारण हुआ जो उसने अपने होमा आईआर और क्विकी जैसे शोध में किए जाने वाले टेस्ट करवा लिए। ये गलत बात है, आप मरीजों को ये टेस्ट ना करवाएं, जबरदस्ती पैसे खर्च होंगे। भाई आपके अगर गर्दन काली है, मसे आ रहे हैं, ट्राइग्लिसराइड्स बढ़े हुए हैं, मोटापा है, तो आप किस चीज की विवेचना करना चाहते हैं? इंसुलिन रेजिस्टेंस तो है ही।
और उसका निदान होना चाहिए। मरीज के बाद दिमाग में केवल इंसुलिन रेजिस्टेंस एक बीमारी के तौर पे अगर चला जाए तो फिर तो वो ये कहेगा मुझे मोटापे मोटापे का इलाज नहीं कराना, मुझे शुगर का इलाज मिला तो केवल इलाज होना चाहिए इंसुलिन रेजिस्टेंस का। तो कहीं ना कहीं यह हमारी कम्युनिटी की भी गलती है कि इस तरह की जांचें कर पाकर हम आप लोगों को कहीं ना कहीं गुमराह कर देते हैं। तो क्या करना चाहिए? बड़ा ही सरल है, नियमित व्यायाम करें। कितना व्यायाम करना चाहिए? आधा घंटा से 45 मिनट रोज चलें। चलने का मतलब है शुरुआत चलने से करें अगर आपकी 40 से ऊपर की उम्र है। फिर आप थोड़ा सा व्यायाम बढ़ाना चाहते हैं, थोड़ा सा एक ईसीजी करवा लीजिए। कुछ लोग कैल्शियम स्कोर भी करा लेते हैं और कोई हृदय रोग की समस्या नहीं है तो थोड़ी सी इंटेंसिटी बढ़ाइए, अपनी मेहनत करने की क्षमता को बढ़ाइए, दौड़ना, भागना, कसरत करना, साइकिल चलाना। कुछ लोग स्विमिंग भी कर लेते हैं और फिर आप सौष्ठव भी कर सकते हैं और योग भी कर सकते हैं। ये सारी चीजें जब शरीर में हालचाल होगा तो इसलिए आजकल मैं केवल पैदल चलने को कसरत नहीं मानता। मैं चाहता हूं कि आधा घंटा 45 मिनट आप रोज पैदल चलें। कोशिश करें कि ऑफिस में, दफ्तर में लिफ्ट का प्रयोग ना करें। घर के आसपास ऑफिस है, 3-4 किलोमीटर पैदल जाइए, पैदल आइए, बड़ा अच्छा रहेगा। व्यायाम सौष्ठव होगा, आपका लिवर भी दुखी नहीं होगा, उसमें फैटी फैट डिपोजिशन नहीं होगा, इंसुलिन रेजिस्टेंस कम होगा और बाकी आपका कोलेस्ट्रॉल भी नॉर्मल होने लग जाएगा और शरीर में एक ऊर्जा आएगी। और फिर जैसे धीरे धीरे अपनी कार्य क्षमता को बढ़ाएं, कसरत करने की क्षमता को भी आप बढ़ाएं। अब अपने आप को तौलें और एक निवेश करें। 40 के बाद अगर आप शरीर को निवेश करते हैं तो शरीर मजबूत रहेगा और वो बहुत अच्छे से स्वस्थ बना रहेगा। और यंग लोगों को भी जरूरी है। देखिए, काली काली गर्दन लेकर मस्सों के साथ लोग बहुत आते हैं और उनका शुगर बड़ा होता है, तो मैं चाहता हूं शुगर बढ़ने से पहले ही आप जागृत हो जाएं, जिससे Diabetes को रोका जा सकेगा। बहुत लोग आजकल बात करते हैं ना रिवर्सल ऑफ Diabetes की। रिवर्सल की जरूरत नहीं है, जागरूकता की जरूरत है। आप जब भी गर्दन काली होने लग जाए, वजन सामान्य से अधिक होने लग जाए, कोलेस्ट्रॉल में ट्राइग्लिसराइड बनने लग जाए, फैटी लीवर बताएं, प्लीज जाग जाइए। आपसे सविनय निवेदन है, जाग जाइए, इस निद्रा के बाहर आइए, मेहनत करिए, वजन कम करिए, क्योंकि बाद में आपको रिवर्सल की जरूरत पड़ेगी नहीं। रिवर्सल से पहले हम प्राइमरी प्रिवेंशन करें, वो बहुत ज्यादा कारगर तरीका है। फिर खान पान का ध्यान रखें, तला भुना, नमकीन, मीठा लीजिए, सीमित दायरे में सभी चीजों को, जिह्वा में पूरी तरह से रसास्वादन होना चाहिए, चीजों का आनंद आपको मिलना चाहिए, पर मात्रा सीमित करिए, कैलोरीज कम करिए। हरी सब्जी, सलाद ये लेने से आपको कोई परेशानी नहीं होगी, पेट भी साफ रहेगा, कब्ज भी नहीं होगी, गैस भी नहीं बनेगा और सबसे बड़ी बात कोलेस्ट्रॉल भी नियंत्रित रहेगा, क्योंकि रेशेदार चीजें खाने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है, शुगर शरीर में कम मात्रा में बढ़ेगा, इंसुलिन की मात्रा भी नियंत्रित रहेगी। और कहीं ना कहीं अभी तो उपवास का दौर चल रहा है, तो एक सामान्य आदमी को जिसको कोई बीमारी नहीं है उसे समय समय पर उपवास करते रहना चाहिए, क्योंकि इंटरमिटेंट फास्टिंग से भी आपका शुगर, इंसुलिन रेजिस्टेंस, मोटापा, यहाँ कमी आती है। तो क्यों ना हम इस तरह से माता के इन नौ दिनों में ये प्रेरणा ले लें कि समय समय पे हम उपवास करेंगे, समय समय पे हम खान पान का ध्यान रखेंगे, नियमित व्यायाम करेंगे और अच्छी भावनाएं मन पे रखेंगे। और बात आती इलाज की, गोलियों की। गोलियों की आवश्यकता मोटे तौर पे lifestyle modification, weight loss, exercise, एक लंबी निर्बाध नींद, टेंशन तनाव कम करने से इंसुलिन रेजिस्टेंस कम हो जाता है। कुछ विशेष परिस्थितियों में हम लोग दवा देते हैं तो वो doctor का निर्णय होना चाहिए। इसलिए जब भी जाएं तो doctor के पास इसलिए मत जाएं कि हम केवल इंसुलिन रेजिस्टेंस का इलाज कराना चाहते हैं। doctor के पास जाइए, वो आपकी पूरी विवेचना करेंगे और क्योंकि वो ट्रेंड लोग हैं, आपके हार्मोन रोग विशेषज्ञ endocrinologist आपको बताएंगे कि किस प्रकार इस समस्या से पार पाना है। नियमित व्यायाम करेंगे और जिन लोगों को मधुमेह हो गया है, जिनको कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है, जिनको कुछ और बातें हैं या वजन कम करने के लिए वो दवा लिखेंगे और आपके जीवन में खुशियां आने लग जाएंगी। इसीलिए जब भी आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस के बारे में कोई बताए तो ये एक सामान्य प्रक्रिया है जो कि पहले सामान्य नहीं थी, अब सामान्य हो गई, क्योंकि हर हमारी जीवन शैली ही बीमारी हो गई। हम कम चलते हैं, ज्यादा खाते हैं और लंबे समय तक सोते रहते हैं। टेंशन तनाव से भरपूर जीवन है और कहीं ना कहीं मदिरा पान भी बढ़ता जा रहा है, स्मोकिंग, सिगरेट भी बढ़ता जा रहा है। यह भी एक कारण है जिससे इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ता है। तो मित्रों, इंसुलिन रेजिस्टेंस जननी है बहुत सारी बीमारियों की, पर इंसुलिन रेजिस्टेंस हो इसलिए रहा है क्योंकि प्रत्यक्ष तौर पे आप अपनी मेहनत कम कर रहे हैं, आप चल फिर कम रहे हैं, खाना पीना ज्यादा हो रहा है, टेंशन तनाव ज्यादा है, स्मोकिंग ज्यादा हो रहा है, धूम्रपान ज्यादा हो रहा है, अल्कोहल ले रहे हैं। तो इन सब चीजों से आपको पार पाना होगा। और कभी भी ये स्थिति बने तो अपने एक हार्मोन रोग विशेषज्ञ को दिखाएं जो कि आपको सही तरीके से सलाह दे पाएंगे और बहुत ही अच्छे से आपको हर दृष्टिकोण से आपको फायदा दे पा पाएंगे। तो आशा है आपको मेरी बात समझ में आई होगी। धन्यवाद।